नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है civil tech class. आज हम आपको internal plaster की क्वांटिटी फाइंड करना सिखाएंगे, जिसमें कि सीमेंट और sand का रेशियो हम एज्यूम कर रहे हैं वन इस टू फोर का। आप इस वीडियो के साथ बने रहिए, मैं आपको एक प्रैक्टिकल भी चीज सिखाऊंगा जो आपके बहुत काम में आएगी। आप इस वीडियो को देखिए। हालांकि मैंने पेपर वर्क किया है, बट इस आपको प्रैक्टिकली मैं एक चीज सिखाऊंगा। आप एंड में वीडियो को देखिए, समझिए, और अगर आपको अच्छा लगता है कि जो मैंने सिखाया आपको, तो आप वीडियो को लाइक करिए। Thank you. तो आइए देरी ना करते हुए एक हम चित्र हम मैंने बनाया है जो कि internal wall है, जैसा कि आप ये सामने देख सकते हैं, ये वॉल है। अब इसमें हम क्या फाइंड करना चाह रहे हैं कि इसमें सीमेंट की क्वांटिटी और sand की क्वांटिटी क्या है। हमने एक ये रेशियो माना है वन इस टू फोर का। देखिए ये सी क्या है, सीमेंट है, और ये फोर क्या है, sand है। ठीक है, आपके पास एक, एक वॉल है जो कि दस मीटर लेंथ में है और हाइट में तीन मीटर है, और जो plaster हम कर रहे हैं बारह एम एम का कर रहे हैं या फिर zero point zero one two metre का कर रहे हैं हम। ठीक है, थिकनेस बताइए मैंने। देखिए नॉर्मली हम internal plaster जब हम करते हैं तो उसकी थिकनेस हम बारह एम एम ही रखते हैं, और एक्सटर्नल जो हम, अ, plaster रखते हैं पंद्रह एम एम रखते हैं, क्योंकि वो जो, अ, एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में ज़्यादा रहती है तो नमी ना पड़े, कुछ वाटर उस पर गिरता है या कुछ भी बारिश होती है तो नमी ना आए अंदर, इसी तरीके से, और अंदर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ठीक है ना, ये तो नॉलेज वाली बात हो गई। आप देख लीजिए इसका वॉल्यूम हम किस प्रकार से फाइंड करेंगे। जैसे कि हम जानते हैं क्वांटिटी का फॉर्मूला होता है या लेंथ वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है एल बी एच या फिर थिकनेस, इस तीनों का हम इंटू कर देंगे तो ये हमारे पास मिल जाएगा। अब हमने कैसे इंटू करा, इसकी सहायता से इंटू करा या भाई साहब की सहायता से हमने इंटू किया। ठीक है, इसी को हम बोलते हैं वॉल्यूम ऑफ plaster, क्योंकि हम ये हमारा plaster है, ठीक है, या फिर वेट वॉल्यूम, जो भी हमारा जो plaster है अभी नॉर्मली इनिशियल स्टेज में वेट कंडीशन में होता है, गीली कंडीशन में होता है। इससे हम क्या करते हैं, इंजीनियर लोग इसको ड्राई कंडीशन में हम बनाते हैं, तो हम एक फैक्टर का यूज करते हैं। Plaster के केस में थर्टी थ्री परसेंट इंक्रीज करते हैं वेट वॉल्यूम का, तो हम एक फैक्टर यूज करते हैं वन पॉइंट थ्री थ्री, क्योंकि अपने आप में हंड्रेड परसेंट है, थर्टी थ्री परसेंट इंक्रीज करने का कहा मैंने, तो हम हंड्रेड प्लस पॉइंट थ्री थ्री, देखिए इस पर-, परसेंट को हटाता हूं मैं तो मुझे हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ेगा, सौ से बात है, तो पॉइंट थ्री थ्री हो जाएगा, प्लस वन मतलब वन पॉइंट थ्री थ्री, समझ गए होंगे उम्मीद करता हूं। तो ये हमारे पास ड्राई वॉल्यूम मिल जाएगा जब हम वेट वॉल्यूम को इंटू करेंगे। अब ये तो ठीक है नॉर्मली बात है, बट हमको हमारा जो मेन मुद्दा है वो सीमेंट और sand का है। देखिए आपको मैं लास्ट में एक बहुत अच्छी चीज सिखाऊँगा प्रैक्टिकली, वो आप जरूर सीखना। आपने देखा होगा इस वीडियो के माध्यम से जो स्टार्ट में मैंने कहा था, है ना। तो इस वीडियो को बने रहिए। और ये एक फॉर्मूला है, इसको स्क्रीनशॉट लेके राइट डाउन कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। क्वांटिटी, वाई ने लिखा क्वांटिटी गिवन वॉल्यूम, जो हमारे पास गिवन वॉल्यूम है, या फिर dry volume into given part of material, जो भी मटेरियल या sand है या सीमेंट है हमारे पास मटेरियल सम ऑफ रेशो, जो हम रेशो एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। ये फॉर्मूला है, पेज टर्न करता हूं मैं। अब देखिए हमारा जो मेन मुद्दा है calculation the quantity of cement part. Step first, इसको दो स्टेप में करूंगा। पहले स्टेप को मैं कहूंगा सीमेंट के पार्ट की क्वांटिटी को फाइंड कर रहे हैं हम। सेकंड वाले स्टेप के स्टेप को मैं कहूंगा sand की क्वांटिटी को हम फाइंड कर रहे हैं, केजी में भी फाइंड किया है। और लास्ट में प्रैक्टिकली एक चीज सिखाऊंगा जो आप देखना, ठीक है। अब कुछ नहीं है, बस गिवन वॉल्यूम या ड्राई वॉल्यूम जो हमारे पास निकला था सीमेंट का पार्ट हमने एज्यूम किया था वन पार्ट, उसको डिवाइड कर दिया ये भाई साहब की ब्रह्मास्त्र की सहायता से, तो हमारे पास ये वॉल्यूम निकल गया। इसको पर बैग में अगर फाइंड करना है तो मुझे, मुझे ये पता है कि cement bag containing one M cube कितना होता है, twenty eight point eight bag होता है। तो इसको इंटू कर दूंगा मैं, तो अप्रॉक्स मेरे पास तीन बैग निकल जाएंगे। मतलब मीन्स अगर मैं इसमें plaster करता हूँ बारह एम एम का या zero point zero one two M M का दस बाय तीन, तो मुझे तीन बैग लग जाएंगे भाई, नॉर्मली बात है ये। ये फाइंड किया मैंने बैग में। अब इसको sand की क्वांटिटी को हम फाइंड करते हो तो क्या करेंगे, बस sand, sand का जो पार्ट एज्यूम किया उससे हम, अ, क्वांटिटी ऑफ सीमेंट पार्ट को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारे पास ये sand की क्वांटिटी मिल जाएगी। बट मैं चाहता हूं उसको केजी में फाइंड करना, तो क्या करूंगा, डेंसिटी ऑफ sand जो मुझे पता है चौदह सौ पचास, उसको इंटू कर दो, कर दूंगा तो ट्रिपल फाइव केजी मेरे पास मिल जाएगा। अब देखिए, जैसा कि मैंने आपको कहा था, मैं आपको एक प्रैक्टिकली चीज सिखाऊंगा जो आपके बहुत काम में आएगी। देखिए मैंने यहाँ पे अप्रॉक्स माना तीन बैग, मैं एज्यूम करता हूँ जो तगारी मेरे पास होती है उसमें जो सीमेंट का बैग निकलता है, है ना, साढ़े तीन तगारी निकलती है, साढ़े तीन तगारी लिख लिया मैंने। और एक तगारी का वेट जो होता है सीमेंट का, ना कि तगारी का, होता है तेरह किलो। और मेरे पास कितनी, कितने बैग निकले, तीन बैग निकले, तो तीन से मल्टीप्लाई कर देता हूं मैं, तो देखिए कितना आता है मेरे पास, one thirty six, one thirty six मान लेते हैं। अब देखिए मेरे पास ये ट्रिपल फाइव के जी sand आया था, ट्रिपल फाइव, ट्रिपल फाइव लिखा मैंने, divided by one thirty six, one thirty six करता हूं अगर मैं, तो मेरे पास क्या मिलता है, देखिए फोर मिला मेरे पास। दैट मीन्स क्या है, जो हमने रेशो एज्यूम किया था है ना sand का, वही रेशो मेरा मिल चुका है, अप्रोक्स मिल चुका है। इसी को तो कहते हैं एस्टिमेट, है ना। उम्मीद करता हूँ जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ वो समझ गए होंगे आप क्या बताना चाह रहा हूँ। और इसी तरह की नॉलेज वाली वीडियो को आप देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और विजिट करिए। जय हिंद, जय भारत।